Hello and welcome guys, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the bachelor kitchen में। I hope सभी लोग अच्छे होंगे। मैं liteshmanhare। तो दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं balushahi ki recipe, जो कि बहुत ही मज़ेदार बनने वाली है। आप घर पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने फैमिली वालों को ज़रूर बना के खिलाइएगा। तो चलिए दोस्तों फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज की ये रेसिपी। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी balushahi ki recipe.
तो फ्रेंड, balushahi बनाने के लिए सबसे पहले मैंने दो कटोरी मैदा ले लिया है। फिर हम इस मैदे में सोडा ऐड कर लेते हैं। इसमें मैंने नमक ऐड कर लिया है ताकि हमारा सोडा का बैलेंस बना रहे। इसके बाद मैं इसमें मोवन के लिए दो चम्मच घी ऐड कर दे रहा हूँ। आप चाहे तो घी के जगह ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड, जिस प्रकार से मैं मोवन को मिला रहा हूँ, आप भी उसी प्रकार से मिलाइएगा। इससे हमारा जो balushahi है वो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो फ्रेंड, हमारा मोवन जो है देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से मिल गया है। अब इसमें मैं पानी ऐड करके इसको गूँथ लेता हूँ। अगर आपको आटा गूँथना नहीं आता होगा तो मैंने इस पर पहले ही वीडियो बनाया हुआ है, आप चाहे तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो फ्रेंड, हम आटे को अच्छी तरह से गूँथ लेते हैं। तो फ्रेंड, हमने आटे को गूँथ के इसका डो बना लिया है। डो को आप टाइट रखिएगा, बिल्कुल नरम नहीं कीजिएगा, इससे हमारा balushahi हमारा अच्छा बनने वाला है। तो फ्रेंड, मैंने इस डो को पंद्रह मिनट रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया है। जब तक डो रेस्ट हो रहा है तब तक अब हम चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैंने एक पतीला लिया है, उसमें मैं लगभग एक कटोरी चीनी ऐड कर रहा हूँ और उसमें मैं एक कटोरी पानी ऐड कर दे रहा हूँ। चीनी की क्वांटिटी और पानी की क्वांटिटी सेम रखिएगा, इससे हमारा चाशनी जो है ना अधिक गाढ़ा और ना ही अधिक फीका बनेगा, एकदम परफेक्टली बनने वाला है। तो फ्रेंड, शक्कर जो है पानी में अच्छी तरह से घुल गया है। अब मैं इसमें इलायची ऐड कर रहा हूँ, इससे हमारा चाशनी का फ्लेवर अच्छा आने वाला है।
इलायची के मिलने के बाद मैं उसमें केसर के धागे ऐड कर दे रहा हूँ। इससे हमारा चाशनी का कलर जो है बहुत ही अच्छा हो जाएगा और balushahi का कलर भी एकदम बढ़िया दिखने लगेगा। चाशनी को हम अब थोड़ी देर पका लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, हमारा चाशनी जो है रेडी हो गया है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने balushahi की तरफ। डो को हमने पंद्रह मिनट रेस्ट के लिए छोड़ा था। चलिए अब इसका हम balushahi बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड, डो को हमने पंद्रह मिनट रेस्ट करने के लिए छोड़ा था तो बहुत ही सॉफ्ट बन गया है। तो फ्रेंड, हमारे balushahi को परत वाला balushahi बनाने के लिए मैंने देखिए इसको अपने हाथों से गोल कर दिया है। फिर इसको मैंने गोल गोल लपेट लिया हुआ है। इसको लपेटने के बाद मैंने इसको दो टुकड़ों में डिवाइड कर लिया है। तो मैं पहले टुकड़े का परत बना लेता हूँ। देखिए मैं किस प्रकार से बना रहा हूँ, आप भी उसी प्रकार से बनाइएगा। ये देखिए लेयर बन गया है। अब इसके बाद दूसरा टुकड़ा का लेयर बना के उसके ऊपर रख दे रहा हूँ। मैंने तो यहाँ पर मोटा मोटा परत बना के इसको मिला लिया है। आप चाहे तो इसका पतला पतला परत बनाकर भी इसको बना सकते हैं। तो फ्रेंड, इसको मैंने फिर से दो भागों में डिवाइड कर लिया है। अब फिर मैं दोनों टुकड़ों का परत बना के दोनों को मिला देता हूँ। अब जितना परत डाल के इसको बनाएंगे हमारा balushahi उतना ही मस्त सॉफ्ट और बढ़िया बनेगा और उसके अंदर हमारा चाशनी जो है अच्छी तरह से घुस जाएगा, जिससे हमारा balushahi जो है बहुत ही रसीला बनने वाला है। तो चलिए फ्रेंड, फटाफट से हम balushahi बना लेते हैं। देखिए मैंने एक छोटा सा टुकड़ा लिया हुआ है, इसको मैं अपने दोनों हाथों से प्रेस कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, हमारा balushahi तो तैयार हो गया है। देखिए मैं इसको बीच से प्रेस कर दे रहा हूँ। देखिए फ्रेंड, बिल्कुल अच्छी तरह से हमारा balushahi जो है रेडी हो गया है। इसी प्रकार से अब मैं बाकी balushahi को भी बना ले रहा हूँ। मैंने balushahi का शेप थोड़ा मीडियम साइज़ का रखा है, आप अपने अनुसार उसका शेप रख सकते हैं, क्योंकि ये ऑयल में जाने के बाद इसका आकार जो है और बढ़ेगा, फिर चाशनी में जाने के बाद फिर इसका आकार बढ़ने वाला है। तो फ्रेंड्स, बाकी balushahi को भी मैं इसी प्रकार से बना लेता हूँ। देखिए फ्रेंड, बाकी के balushahi को भी मैंने बना लिया है। देखिए एकदम बहुत ही अच्छी तरीके से बना हुआ है। चलिए बढ़ते हैं इसको फ्राई करने की ओर।
गैस पैनल में मैंने कढ़ाई रख लिया हुआ है। अब इसमें मैं फ्राई करने के लिए ऑयल ऐड कर रहा हूँ। ऑयल को हम हल्का गर्म होने देंगे। आप याद रखिएगा कि balushahi को हमें तेज़ ऑयल में फ्राई नहीं करना है। balushahi को फ्रेंड हमें हल्के गर्म ऑयल में ही फ्राई करना है ताकि हमारा balushahi जो है अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। तो फ्रेंड्स, मैं सभी balushahi को हल्के गर्म ऑयल में फ्राई करने के लिए ऐड कर दे रहा हूँ। आप इस बात का ख्याल रखिएगा कि हमारा गैस का फ्लेम जो है अधिक नहीं रहना चाहिए, मीडियम फ्लेम में ही इसको फ्राई करें। balushahi को हमें हल्का गोल्डन रंग आने तक के लिए फ्राई करना है। चलिए फ्रेंड, देखते हैं balushahi को पलट के। तो देखिए फ्रेंड, इसका निचला वाला हिस्सा जो है गोल्डन रंग आ चुका है। इसको हम पलटी कर लेते हैं। तो फ्रेंड, सभी को अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं जब तक कि इसका गोल्डन रंग ना आ जाए तब तक। तो देखिए फ्रेंड, हमारा balushahi जो है फ्राई करने के बाद गोल्डन रंग में आ चुका है। अब इसको थोड़ी देर और हम फ्राई कर लेते हैं ताकि जो बचा बुचाया हुआ हिस्सा जो है अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमारा balushahi जो है अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। इसका कलर जो है बहुत ही अच्छा गोल्डन रंग आ चुका हुआ है। चाशनी को मैंने गर्म करके रखा हुआ है ताकि balushahi में ये अंदर तक पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड, balushahi को अब चाशनी में डाल देते हैं। balushahi को हमें चाशनी में लगभग चार से पाँच मिनट के लिए रखे रहना है। इससे चाशनी जो है balushahi में अंदर तक पहुंचेगा, जिससे हमारा balushahi बहुत ही रसीला बनेगा। तो फ्रेंड्स, balushahi जो है चाशनी में अच्छी तरह से मिल गया है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए, मैंने पहला वाला balushahi निकाला है। इसके बाद मैं सभी को एक एक करके निकाल लेता हूँ।
तो फ्रेंड्स, सभी को निकालने के बाद इसको हम पिस्ता से गार्निश कर लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको आज की हमारी balushahi ki recipe पसंद आई हो तो video को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप हमारे the bachelor kitchen channel पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन की घंटी को प्रेस कीजिएगा ताकि आप तक नए रेसिपी, cookingvideos और cooking ट्रिक आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।